स्री राम प्यारे भगतों, आज इवन धन प्राप्ति का मंत्र, आज हम आपको बताएंगे, क्योंकि धन की जरूरत तो सभी को होती है, किसी को कम, किसी को ज़्यादा, क्योंकि अगर धन नहीं होगा, तो रोटी, कपड़ा, मकान कहां से आएगा? अब कई मनुष्य कहते हैं कि ऐसे धन प्राप्त नहीं होता, मंत्रों से करम करना पड़ता है, हाँ अवश्य ही करम करना पड़ता है, लेकिन उस करम में सफलता जब तक प्राप्त नहीं होगी, जब तक आप इस मंत्र का जप नहीं करेंगे दुनिया का सबसे शक्तिशाली मंतर है ये जो मनुश्य इस मंतर का जाप निरंतरता से और विश्वास से करता है उसके गर में कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं हो सकती धन की देवी है लक्समी अब लक्समी को प्रशन करने के लिए लोग मंतरों का जब करते हैं जो कि बहुत ही मुश्किल मंतर होते हैं और बहुत सारी सामगरी की जरूरत होती है बहुत सारी विधी की जरूरत होती है बहुत सारा उसमें पैसा भी लगता है जब आप कोई उपाई करवाते हो या कोई मंतर जब करते हो नेरंतरता से और ऐसे मुश्किल मंतर होते हैं जिनको आम इनसान को बोलना भी नहीं आता तो हम आपको एक बहुत ही सरल सुगम और बहुत ही शक्तिशाली मंतर बताएंगे अगर आप जब लेंगे तो ये पक्का है कि धन की चारों तरफ से आपके उपर बारिस होने लगेगी अब देखो मान लो आप ग्रहनी हो जिसी के घर में आप जाते हो तो जिस घर में आपके पती की तारिफ की जाएगी आपके पती को इज़त से बिठाया जाएगा उनका सम्मान किया जाएगा तो उस घर में आप बार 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 जाना पसंद करोगी तो ऐसे ही जिस घर में लक्षमी के पती को बार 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 सम्मान दिया जाता है उसको याद किया जाता है तो वहां पर लक्षमी मा का स्थाई वास हो जाता है पहले तो आप क्या करते हैं असरवात में कि थोड़े दिन कर लिया लक्षमी आई चली गई लक्षमी आई चले और जिस घर में जब लकस्मी और लकस्मी के पती दोनों ही होगे, तो वहां तो धन की कमी कभी हो ही नहीं सकती, किसी भी चीज की कमी वहां नहीं होगी. करना क्या है वो ध्यान से सुन लीजिएगा सबसे पहले देखो जो मंतर आप जबते उनमें तो सुद असुद सब कुछ देखा जाता लेकिन जो हम बताएंगे ना आपको उसमें वैसे सुदता करेंगे तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो असुद वस्तामेवी मन के दोरा उस मंतर का किसी भी समय जब कर सकते हो वो मंतर है प्यारे बगतो भगवान नाम का बहुत ही शक्ति शाली मंतर है क्योंकि भगवान नाम से उपर इस दुनिया में ना कुछ दा ना है और नाहीं होगा तो उस नाम को आप निरंतरता से जपे अब मालो आपका किसी भी नाम पर विश्वास है अब मैं आपको बता दू किर्शन जपो लेकिन आपका विश्वास है राम पर तो जब तक विश्वास नहीं होगा तब तक पूरा लाब नहीं होगा राम पर आपका विश्वास है तो राम नाम को जपो, किर्शन पर है तो किर्शन को जपो, राधा नाम पर है तो राधा को जपो, सीता पर है तो सीता को जपो, जिस पर भी विश्वास है, उसी नाम को निरंतरता से मन के द्वारा जबते रहो, जबते रहो, दिन भर जबते रहो, और कोशिस करो, सुबह ब्रह् सकते हो ना जिसकी वज़े से ये जीवन हमें मिला हुआ है लेकिन मन उसे एक घंटा भी नहीं देते आप एक घंटा दे देंगे ना तो मैं कहते हूं तुरंद ही आपकी जिन्द की बदल जाएगी क्योंकि जब उसकी करपा हो जाएगी तो सारी दुनिया आप पर करपा करेग तो नोकरी अवश्य ही मिलेंगे आपकी तंखवा बढ़ जाएगी जहां पर भी हाप आथ डालोगे वहीं से आपको धनाने लगेगा तो इसी तरह से अगर आप निरंतरता से नाम जब करते रहेंगे बगवान का तो आपके उपर धनकी बारिस होगी बारिस इसमें कोई संस है ही नहीं तो प्यारे बगतों बहुती स्थरल सुगम और शक्तिशाली नाम है बगवान का इसको पकड़ लीजिए और पकड़ के इसको कभी ना छोड़े तो आपके जीवन अवश्य ही बदलेगा और अगर आप हमसे डारेक्ट जोड़ना चाते हो तो फेस्बुक का जो ह लिंक है डिस्क्रिप्शन माउस पर फोलो करें अब हम अपने वाने को विराम देते हैं जै स्री राम भागता